हेलो, आधार इंस्टिट्यूट। इस साल का जो सबसे शानदार हमारा रिजल्ट रहा है वो C S R NET life science में ऑल इंडिया फर्स्ट रैंक। कुछ तो बात थी ऑब्वियसली, और वो जो वो कुछ बात की वजह से ही मैं अगला जो आपके लिए लेके आ रहा हूँ वो है हिंदी का कॉलेज लेक्चरर का स्टडी मटेरियल। ओवरऑल जो अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि इंग्लिश का स्टडी मटेरियल बहुत अमाउंट में है, बहुत ज़्यादा हर जगह उपलब्ध हो जाता है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के साथ, जबकि उनको इंटेलिजेंट भी होते हैं, याद करने की क्षमताएं भी होती है, पढ़ने की मेहनत करने की क्षमता भी होती है, ग्रेस्पिंग भी अच्छी होती है, लेकिन भाषा की वजह से वो लोग अब अवेलेबल नहीं हो पाती चीज़ें, उनके पास मटेरियल नहीं होता। शुद्ध हिंदी में इतना ज़्यादा शुद्ध हिंदी होता है कि वो समझ में नहीं आता। हमने जो मटेरियल डेवलप किया है वो किया है इंग्लिश में, यानी कि टर्मिनोलॉजी ज़्यादातर जगहों पर अंग्रेजी की है और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी उसको हिंदी में कन्वर्ट कर लिया। ये जो मैंने वीडियो बनाया बना रहा हूँ वो एक्चुअली उसी का एक सैंपल है, जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि हम लोग कैसे काम कर रहे हैं, कैसे क्या बना रहे हैं। हिंदी मीडियम के कॉलेज लेक्चरर के स्टडी मटेरियल पहले पहले मैं आपको डिफाइन कर दूं कि ये यूनिट नंबर वन का मामला है। यूनिट नंबर वन में जो पहला सबसेक्शन है वो सेल बायोलॉजी, जो बेसिक सेल बायोलॉजी के नाम से इफेक्टिवली दे रखा है, the structure and the function of the cell and cytoplasmic constituent. Second है मेम्ब्रेन को पूरा एक यूनिट के फॉर्म में दे रखा है, यूनिट के सब यूनिट, जिसमें ion channel, active transport, membrane pump, mechanism of the solving and regulation of the intracellular transport. शब्द को ध्यान से देखना, intracellular transport and electrical properties of membrane. Electrical properties of membrane को हमने एनिमल फिजियो के साथ एक साथ ही डाल दिया है, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये असल में तीन जगह पर है, यहाँ पर भी है, उसके बाद ये एक बार आ, कुछ नीचे भी है, अगर आपके सिलेबस को आप ध्यान से देख रहे हैं तो एक बार ये यहाँ पर भी है, transmission of axonic and nerve. तो हमने पूरा स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन और जो पूरी action potential, resting membrane potential, वो सारी बात को एक ही जगह पर डाल दिया है। खैर स्टार्ट करेंगे यहाँ से। ये सेल बायोलॉजी का बेसिक अतिशुद्ध हिंदी में कुछ यहाँ से लिया हमने। लाइसोसोम की डिटेल, न्यूक्लियस आपके सिलेबस में है प्रॉपरली। इसके बाद राइबोसोम आपके सिलेबस में है, राइबोसोम के बेसिक्स, क्योंकि छोटे छोटे बेसिक्स आपको तैयार करना है, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, डिटेल अगले वाले सेक्शन में आएगा। यहाँ पर आपको सिर्फ इंट्रोडक्शन दिया हुआ है और इस इंट्रोडक्शन के आधार पर आप लोगों को सारा का सारा काम करना है। ये basic cell cycle, cell cycle दो बार है आपके सिलेबस में, अगली वाली यूनिट में भी सेल साइकिल है, लेकिन वहां पर हमने भी उसको अलग अलग एंगल पे लेके गए, अलग लेवल पे लेके गए। वहां पर साइक्लिन सीडी के लेवल पे गए, यहाँ पर ये अपना जो बेसिक ग्रेजुएशन लेवल का सेल डिवीजन होता है हमने उसको टच किया है यहाँ पर। अगला आता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन।
आ, क्योंकि डिटेल अपने को जाना है, जैसा मैंने आपको बताया था कि भाई अपने को सिलेबस में अगला जो टच करना है मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर और पूरा का पूरा जो अच्छे लेवल का plus regulation and regulation of the intracellular transport, तो यूनिट को uh, उसी लेवल पे हमने इसको टच किया है। ये आपका पूरा मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर, मेम्ब्रेन से रिलेटेड एक दो छोटे मोटे एक्सपेरिमेंट जिसमें फ्रैप को हमने इंक्लूड किया है, मेम्ब्रेन प्रोटीन्स के बारे में बात की है, and then we talk about the membrane functioning. Membrane functioning में कैसे पंप होते हैं, ग्लट वन क्या होता है, यूनिपोर्टर क्या होता है, सिम्पोर्ट क्या होता है, ये जो अलग अलग क्लासेस के जो पंप होते हैं, P class pump, F class pump, उस सबको इंक्लूड किया है। इंट्रासेलुलर ट्रैफिकिंग अगला एक हमने लिया है, इंट्रासेलुलर ट्रैफिकिंग अगला हमने लिया है और उसमें ट्रांसपोर्ट किस तरह से हो रहा है न्यूक्लियस के अंदर, ईआर से गोल्जी वाला, क्योंकि ये एक अच्छा खासा टॉपिक है और काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्न इसके अंदर हमारे बन जाते हैं। ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को लिया है, then we talk about the Golgi और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से प्रोटीन किस प्रकार से ट्रांसपोर्ट होता है, गोल्जी अपरेटस। और सबसे बढ़िया बात है इसको हमने हर चीज़ को इंग्लिश में बनाया है। लाइसोसोम के प्रोटीन आरईआर में बनते हैं, आरईआर मतलब rough endoplasmic reticulum, Golgi apparatus के द्वारा ट्रांसपोर्ट होते हैं, ट्रांसपोर्ट वेजाइकल प्रोटीन को लेट ट्रांसपोर्ट तक ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट करते हैं और सो ऑन। एथेरोस्क्लेरोसिक डिजीज है जो आर्टरियल ब्लड वेसल्स को प्रभावित करती है और आर्टरीज के वॉल्स में क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स हो तो इसके लिए मुख्य कारण मैक्रोफेजेस और डब्ल्यूबीसी का इकट्ठा होना या विशेष रूप से ऑक्सीडाइज्ड एलडीएल से प्रमोट होता है, जो कि एलडीएल से मैक्रोफेज द्वारा लाइपोप्रोटीन के नहीं निकलने के कारण बनता है। कुछ इस तरह की मेरे ख्याल से इंग्लिश मीडियम वाले भी काफ़ी लोग इसको प्रेफर करना चाहेंगे। फिर डीएनए के बारे में बात की जा रही है, डीएनए में टेबल्स जो अपने को रट्टा लगानी लगानी है क्योंकि हर एग्जाम में आती है। जेड डीएनए का structure, Z DNA double strand DNA की लेफ्ट हैंडेड फॉर्म है, ठीक है। सामान्य Z DNA high salt concentration पर होती है, अगर सीक्वेंस मिथाइलेटेड हो तो ये लो सॉल्ट कंसंट्रेशन पर भी स्टेबल हो जाता है, and so on. Hoogsteen base pairing क्या होती है, वॉटसन क्रिक द्वारा ये जो 10 साल बाद हुकस्टीन ने इसको प्रेजेंट किया था। राइबोजाइम्स को हमने हिंदी कर दिया और टीआरएनए का स्ट्रक्चर की टी साई सी आर दूसरे असामान्य बेस सूडोयूरेसिल रखती है, इसके अंदर होते हैं और राइबोसोम के लिए विशेष रूप से रिकॉग्निशन का कार्य करती है जो कि प्रोटीन बायोसिंथेसिस के दौरान टीआरएनए राइबोसोम स्ट्रक्चर बन सके। This is the way of translating something कि आप लोगों को जरा सी भी परेशानी ना हो और आप लोग एक्चुअल में सब्जेक्ट को भी you know एक उसको न्याय कर सके सब्जेक्ट के साथ भी। चूंकि आपका अगला जो टॉपिक है वो है enzymes of the DNA replication. जैसे यहाँ पर टाइप्स ऑफ न्यूक्लिक एसिड हो गया, उसके बाद डीएनए रेप्लिकेशन, तो DNA unit of replication, enzymes involve. Enzymes involve उन्होंने एम्फेसाइज किया तो ऑब्वियसली आपको सभी एंजाइम्स के बारे में अलग अलग छोटी छोटी जानकारियां तो होनी ही चाहिए और सिलेबस में ये साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन तक की पूरी की पूरी बात है। तो साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन में हम यहाँ पर आ जाएंगे। ये आपके एंजाइम्स पूरी पूरी टेबल्स बनाई गई हैं। लाइगेजेस, डीएनए रेप्लिकेशन कैसे होता है, क्या होता है, इसमें भाषा का हमने संपूर्ण रूप से ध्यान रखा है। डीएनए रेप्लिकेशन की इनिशिएशन की घटना, जो अपने प्रोकैरियोट्स में और यूकैरियोट्स में कैसे होती है। इसमें आगे बढ़ गए, टेलोमियर्स क्या होते हैं और ये आपका टेलोमियर्स के बारे में, डीएनए रिपेयर अपने आप में टॉपिक है आपके इसमें, एनईआर का एक टॉपिक है, xeroderma pigmentosa, DNA recombination, homologous recombination, उसके बाद रेक बीसीडी, क्योंकि प्रोकैरियोटिक सिस्टम आपको लेना पड़ेगा और इसको बड़े अच्छे तरीके से हमने इसको ट्रांसलेट किया है। रेक बीसीडी का कॉम्प्लेक्स, हॉलिडे जंक्शन कैसे वर्क करता है, ब्रांच माइग्रेशन क्या होता है, ये सारी की सारी बातें। साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन आपके एक टॉपिक है, तो हमने इसको प्रॉपर तरीके से लिया है, कंजर्वेटिव साइट स्पेसिफिक रिकॉम्बिनेशन, इसमें हिंद रिकॉम्बिनेंस कैसे वर्क करते हैं, ट्रांसक्रिप्शन इन द प्रोकैरियोट्स, और ये इस प्रकार से सारा का सारा इन डिटेल आप इसको कर सकते हैं। तो ये जो पहली यूनिट है इसमें सेल बायोलॉजी, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी बहुत अच्छे से दिया हुआ है, तो इसको भी हमने उसी तरीके से लेक ओपेरॉन को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि लैक्टोज उपस्थित है और साइक्लिक एएमपी उपस्थित है, लैक्टोज उपस्थित, ये अनुपस्थित, ये अनुपस्थित, ये उपस्थित और ये दोनों अनुपस्थित, और किस प्रकार से ये वर्क करेगा। सो ये सारी की सारी बातें यहाँ पर नीचे तक आपके आ जाती हैं। यूकैरियोटिक ट्रांसक्रिप्शन रेगुलेशन में ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स के स्ट्रक्चर्स आपको देखना है, उसका भी हमने हिंदीकरण कर दिया संपूर्ण रूप से। इसको इंग्लिश बोलते हैं हम लोग, असल में ये हिंदी नहीं है, इंग्लिश है। तो इसके लिए बेसिक सा जो हिंदी का ज्ञान, अंग्रेजी का ज्ञान है वो आपको होना आवश्यक है। जैसे मिथाइलेट तो मिथाइलेट ही होता है, मैथिलीकरण, मिथिल, मिथाइलीकरण नहीं कर सकते थे हम इसको क्योंकि वो कुछ ज़्यादा हो जाता हो। ये आपका प्रोटीन सिंथेसिस की संपूर्ण प्रक्रिया, जिसमें कि बहुत अच्छे डायग्राम्स के साथ हमने इसको एक्सप्लेन किया है और कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम आप तक पहुंचा सकें ज़्यादा सटीकता से। जो डायग्राम है अंग्रेजी में, अंग्रेजी वाला जो वर्जन है हमारा इन्हीं नोट्स का, उसमें से ऐसा उठाया है, अब डायग्राम की हिंदी नहीं कर सकते और न हमने करने का प्रयास किया है, ठीक है। ये आपके आई थिंक इनहिबिटर्स की पूरी टेबल, उसको भी हमने हिंदीकरण नहीं किया क्योंकि वो वैसे ही आपको समझ में आ जाएगा। मेरे ख्याल से आप एमएससी किए हुए हो तो इतनी सी तो अंग्रेजी आती है आप लोगों को। ये लैम्डा फास्ट का पूरा हिंदीकरण, इंग्लिशकरण सॉरी, टी फोर पास आपके फाजेस आपके कोर्स में हैं, अगर आपने ध्यान दिया हो तो नीचे की तरफ इसमें फाजेस के बारे में बात कर रखी है। Control of the gene expression, transcription at transcription and translation level, इसमें phages, viruses, prokaryotes, eukaryotes gene and role of the chromatin in the gene expression and gene silencing. ये इस प्रकार से एक यूनिट आपकी पूरी की पूरी बन जाती है। तो ये हमारा आपका यूनिट नंबर वन पेपर टू का। फिर अगली यूनिट आती है आपकी cell signalling, cell and cell communication, जिसमें सेल सेल कम्युनिकेशन में आपका हेमेटोपोइसिस वाला हिस्सा हम लोग एनिमल फिजियो में ऐड कर रहे हैं, यहाँ अजीब गरीब हो जाता है थोड़ा सा। और सेल सिग्नलिंग से हमने इसको शुरू किया, इस वाले टॉपिक को हमने पीछे लिया है जो सेल सेल कम्युनिकेशन को, वो ऑर्डर हमने अपने हिसाब से बदल दिया। सेल सिग्नलिंग की शुरुआत एज यूजुअल पैराक्राइन, ऑटोक्राइन और ये जक्स्टाक्राइन वाली स्टोरीज से हो रही है। बेसिक जी प्रोटीन लिंक क्या होता है आपने किस प्रकार से इंट्रासेलुलर रिसेप्टर्स कार्य करते हैं, इसको प्रॉपर हिंदी कन्वर्जन हमने किया है इसमें। मेरे ख्याल से इससे बढ़िया सिग्नलिंग आप लोग कहीं नहीं पढ़ पाओगे, क्योंकि इसको हमने जो एग्जैक्ट इंग्लिश वाली थी उसको इंग्लिश में ट्रांसपोर्ट ट्रांस, ट्रांसलेट किया है। और वो सारे एग्जाम्पल्स जो इंग्लिश वाले बुक्स के अंदर होते हैं, किसी भी अच्छी ब्रूस एल्बर्ट्स या लॉडिशन बाल्टीमोर, आपने जितनी भी अच्छी बुक सुनी है उन सब के ट्रांसलेशन यहाँ पर किए हुए हैं। और these are the some of the best images we could take, जो हम ले सकते थे आप लोगों के लिए सबसे अच्छे से अच्छी। uh, जैसे कि यहाँ translation rod vision is acute but coarse, इसको थोड़ा सा वैसे ही रखा है, बट कुछ कुछ जगहों पर ये टेबल्स को भी थोड़ा सा अंग्रेजी में रखा है, क्योंकि इसकी हिंदी कैसे बनाते हैं हम लोग। एंजाइम लिंक रिसेप्टर, जैसे रिसेप्टर ग्वानिल साइक्लेज, जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो हार्ट के एट्रियम में मसल से एएनपी हार्मोन स्रावित होता है और एएनपी सोडियम और वाटर को एक्सक्रीट करने के लिए किडनी को स्टिमुलेट करते हैं। बड़ी शानदार सी जो बोलने वाली भाषा है हमने वो कन्वर्ट किया है इसको। तो ये पूरी की पूरी सिग्नलिंग, और पूरी सिग्नलिंग में हमने सभी तरह के एंजाइम लिंक रिसेप्टर्स और स्पेशल एग्जांपल जैसे टीजीएफ बीटा रिसेप्टर्स और frizzled receptor, W N T receptors और ये सारी की सारी चीज़ों को लिया है। नॉच डेल्टा सिग्नलिंग, मेरे ख्याल से ये सब लोग आप बड़ा डरते रहे होंगे। जैक स्टेट सिग्नलिंग और प्लांट सिग्नलिंग आपके कोर्स में है। बड़ी अजीबोगरीब बात आपको और बता दूं मैं कि यहाँ पर light signalling in plants and bacterial chemotaxis and the quorum sensing, और ये बैक्टीरिया और प्लांट के टू कंपोनेंट सिस्टम, तो इसको हमने यहाँ पर इसको इंक्लूड किया है इथिलीन सिग्नलिंग को लेते हुए। ये bacterial two component system, bacterial chemotaxis. तो सिलेबस को पूरा करने का प्रयास किया है जिसमें कि हर चीज़ को कवर किया जा सके। ये कोरम सेंसिंग का अपने आप में टॉपिक है, विब्रियो फिशरी और ये social insects, Pseudomonas aeruginosa, honey bee, then functional classification of the cell junction. वो जो पहली यूनिट थी उसको हमने दूसरे पर रखा है, वो ऑर्डर हमने हिसाब से अपने हिसाब से चेंज कर लिया। कैधरिन इंटीग्रिन की पूरी की पूरी डिटेल्स यहाँ पर ओवरऑल इन सब जगहों पर चीज़ों को लिया है। सेल जंक्शन के बाद का जो टॉपिक है वो बड़ा शानदार था। जैसे गैग्स को हमने लिया है, ग्लाइकोसामिनोग्लाइकेन, फाइब्रोनेक्टिन, then leucocyte और उसके मूवमेंट्स, then cell cycle. जैसा मैंने आपसे कहा था सेल डिवीजन को अलग रखा है और सेल साइकिल को अलग रखा है। यहाँ पर हमारा जो मेन एम्फेसिस है वो साइक्लिन सीडीके और ये जो हायर लेवल का जो रेगुलेशन वाला सेल साइकिल है वो है, क्योंकि आपका जो सिलेबस है उसमें क्लियर कट डिफाइन है कुछ इस जगह पर changes in the progenitor cell, oncogene, tumour suppressant, cancer in the cell cycle. तो इसके बिना कैंसर को समझ पाना मेरे ख्याल से तो संभव नहीं है। फिर भी अगर आपकी चॉइस लगती है, आपको लगता है छोड़ना है तो छोड़ देना, क्योंकि इसको भी आपको पढ़ना आवश्यक है। अगर एमएससी लेवल का आप एग्जाम दे रहे हैं तो छोटे मोटे सवाल हैं, बहुत डिटेल में हमने इसको नहीं डाला है, जो सुपरफिशियल लेवल पर कैंसर संबंधित सेल साइकिल है उसको ले लिया है।
P fifty three को डिफाइन, अ, एक्सप्लेन किया है, रेटिनोब्लास्टोमा को एक्सप्लेन किया गया है, कैंसर बायोलॉजी प्रॉपरली है जिसमें कैंसर के कैरेक्टर्स, कैंसर कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, इन्फिल्ट्रेशन मेटास्टेस कैसे होता है, बेसिक टेबुलेशन और कार्सिनोजेंस की जो पूरी टेबल्स हैं, वायरस एंड कार्सिनोजेनेसिस, ये सारे डिटेल्स, और लास्ट में अपोप्टोसिस, आपके सिलेबस में अपोप्टोसिस भी है, ये रहा। सो, ये आपका है यूनिट नंबर टू। अगली आती है आपकी तीसरी unit, microscopic histochemical technique, radio labelling technique, electrophoresis, chromatography, centrifugation, spectrophotometry, isolation of DNA, इस तरह के सारे के सारे यूनिट। और इसका जो एक्सप्लेनेशन है या इसका जो रिव्यू अगर आप करना चाहें तो ये कुछ इसका रिव्यू है। ये आपकी पूरी की पूरी माइक्रोस्कोपी को लिया हमने, अ, इसका भी हिंदी वर्जन बहुत शानदार है। A F M, I think, uh, आप लोग जानते होंगे A F M, atomic force microscopy. उसके बाद, अ, ग्राम स्टेनिंग, स्टेनिंग की सारी टेक्निक। इसके बाद जो बेसिक मेरा तरीका होता है किसी भी टॉपिक को शुरू करने का, मैं कीवर्ड्स पहले रखता हूँ हमेशा। यहाँ पर भी रखा है, जेनेटिक इंजीनियरिंग शुरू करने से पहले जितने भी कीवर्ड्स और जो, अ, महत्वपूर्ण शब्द होते हैं उनकी परिभाषाएँ यहाँ पर रखी गई है। और इसी के साथ आपको शुरू करना है। ब्लॉटिंग टेक्निक्स यानी कि southern hybridization, northern, western, dot blot, colony blot, उसके बाद रेडियो केमिस्ट्री पूरी की पूरी, क्योंकि आपके रेडियो लेबलिंग है, और गिगर मुलर काउंटर वगैरह सभी को इसमें इंक्लूड किया है। Types of radiation in the biochemistry, Geiger Muller counter और how to go for the liquid scintillation counting, और मेजर जो रेडियो एक्टिविटी इस्तेमाल होती है ये आपकी क्रोमेटोग्राफी, पूरी तरह से हिंदी में जितना मैं कर सकता था। आइडेंटिफिकेशन ऑफ द कंपोनेंट, सबसे ज़्यादा यूजफुल तरीका मास स्पेक्ट्रोस्कोपी, इस तकनीक के तथ्य पर आ, इस तथ्य पर आधारित होती है कि मूव करता हुआ चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड से डिफ्लेक्ट होता है। डिफ्लेक्शन यानी कि किसी चीज़ का हट जाना की मात्रा पार्टिकल के मोमेंटम पर यानी कि उसका संवेग जो होता है उस पर निर्भर करती है। वह संवेग लिख सकता था पर मैंने जानबूझ के नहीं लिखा क्योंकि वो ज़्यादा ही खतरनाक हो जाएगा वो। एग्रोज इस क्रोमेटोग्राफी में कंटिन्यूस जेल की तरह यूज़ नहीं किया जाता बल्कि पोरस बीड्स के रूप में बनाया जाता है। ये इस तरह का ट्रांसलेशन टेक्निक्स का है क्योंकि इसकी हिंदी बड़ी, इसको एक जगह से ये आपका हिंदी अगर ज़रूरत सदा कर देते हैं तो ये होता है। क्रोमेटोग्राफी के इस रूप में स्थिर चरण ध्रुवीय है यानी कि स्टे, स्टेशनरी फेज पोलर है और मोबाइल फेज अपेक्षाकृत नॉन पोलर है। सबसे लोकप्रिय चरण स्थिर चरण सिलिका से जुड़ा एक एल्कमाइन है। ये इस तरह की हिंदी कुछ अलग हो जाती है, इसलिए हमने जितना हो सका जब हाथ से कर रहे थे तो चीज़ों को इंग्लिश बनाया क्योंकि वो गूगल से पॉसिबल नहीं है। इलेक्ट्रोफोरेसिस जैसे पेपर इलेक्ट्रोफोरेसिस, जोन इलेक्ट्रोफोरेसिस, ये सारे के सारे हमने हिंदी में बनाए इसको, और ये सारा मटेरियल उपलब्ध है आपके लिए ZOOLOGY RPSC college lecturer 2021 के लिए। सेंट्रीफ्यूगेशन की हिंदी अपकेंद्रण होती है, आप सबको पता होगा, और अपकेंद्रण के प्रकार किस किस प्रकार से हो सकते हैं। प्रिंसिपल्स ऑफ प्रोटीन प्यूरिफिकेशन आपके कोर्स की बात है ये भी।
देन फिर आ जाते हैं वेक्टर्स में। जैसे वेक्टर्स की पूरी पूरी हिंदी बड़ी अच्छे से की गई है वैसे तो। प्रॉपर्टीज ऑफ गुड वेक्टर क्या होता है, P B R three two two क्या है, पी यू सी क्या है, उसके बाद एम थर्टीन फाजेस, बड़ा तीन तीन लाइन का जो डिस्क्रिप्शन हम कोशिश कर सकते थे इसको छोटा बनाने की। एस सी फोर्टी क्या है, आपके क्राउन गोल्ड डिजीज यानी कि जो अपना एग्रोबैक्टीरियम की कहानी पूरी, टी आई प्लाज्मिड पूरा का पूरा, ये एग्रोबैक्टीरियम का पूरा का पूरा सिस्टम, शटल्स वेक्टर क्या होते हैं, याक क्या होता है, बेसिक मार्कर्स और सिलेक्शन मार्कर्स इसके obviously, protein production strategy in the expression systems जो कि आपके कोर्स की चीज़ है यहाँ पर, लाइब्रेरीज क्या होती हैं, डीएनए लाइब्रेरी क्या होती है, सी डीएनए लाइब्रेरी क्या होती है, उसके बाद डीएनए सीक्वेंसिंग, एंजाइमेटिक मेथड जो कि अपना सेंगर मेथड और Maxam Gilbert method, pyro sequencing, ये सब कुछ है इसके अंदर। आर एफ एल पी को हमने लिया है यहाँ पर हिंदी में, अगेन इंग्लिश में, नॉट हिंदी में, ये शुद्ध रूप से इंग्लिश है। आर ए पी डी और ए एफ एल पी, यही तीन चीज़ आपके कोर्स में है। तो ये आपका यूनिट नंबर थ्री है। और ये आपका unit number four, that is ecology. Ecology में हम शुरू से शुरू करें तो एज यूजुअल मैंने सबसे पहले कीवर्ड से लिया है। जनरल इकोलॉजी में कीवर्ड्स क्या हैं, कौन-कौन से शब्द आपको याद करना है, और उसके बाद as usual factors, environmental factors के नाम पे एबायोटिक फैक्टर्स, और फिर इसके बाद बायोटिक फैक्टर्स, ये सॉइल पूरा का पूरा बायोटिक फैक्टर्स, क्योंकि वैसे तो प्लांट में आता है बट अपने को एग्जांपल के हिसाब से यहाँ पॉपुलेशन डायनेमिक्स, क्योंकि पॉपुलेशन इकोलॉजी आप लोगों के बहुत ज़्यादा अच्छे से है। ये आपका सर्वाइवरशिप कर्व, उसके बाद different life tables, K selection, R selection, population density dependence, factor affecting the population densities, population ecology काफ़ी अच्छे तरीके से, ये आपका लिमिटिंग सिमिलैरिटीज, इसमें रिसोर्स यूटिलाइजेशन कर्व और कम्युनिटी, कम्युनिटी के बाद आपको ये बेसिक कैरेक्टर्स कम्युनिटी के, कैसे डेंसिटी कैलकुलेट की जाती है, और ये सारे की सारी चीज़ें हैं जिसमें अ, कुछ ऑडम इंडेक्स वगैरह भी मैंने इसमें इंक्लूड कर लिया है। जैसे इकोलॉजिकल सक्सेशन एक अच्छी खासी यूनिट है। देन इकोसिस्टम, इकोसिस्टम में अलग-अलग तरह के जो फार्मूले जिन पर सवाल सीधे-सीधे बन जाते हैं वो सारी की सारी चीज़ें तो आपकी पिरामिड्स, प्रॉपर इंग्लिश और हिंदी दोनों लिए हैं, क्योंकि इकोलॉजी थोड़ा सा इंग्लिश में भी आप लोगों को एक दिक्कत होती है, मैं समझता हूँ। अलग-अलग तरह की एफिशिएंसी के जो फार्मूले हैं वो लिए हैं। टाइप ऑफ इकोसिस्टम, जिसमें मेनली एग्जांपल्स पर हमने फोकस किया है। उसके बाद बायोजियोकेमिकल साइकिल्स, सल्फर साइकिल और ये पोल्यूशन। पोल्यूशन में काफ़ी कुछ आजकल सवाल बनते हैं एनवायरमेंटल पोल्यूशन में, और तो ये सारे के सारे पोल्यूटेंट इसमें लिए गए हैं। एंड then ये आपका water pollution, radioactive pollution, noise pollution, biological pest control. Then we have taken some sort of things, red data book क्या होता है और बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, कंजर्वेशन नेशनल पार्क क्या होते हैं, रा, राजस्थान के नेशनल पार्क कौन कौन से हैं। ये बड़ा शॉर्टकट में पूरी की पूरी इकोलॉजी लेने का प्रयास किया है। फिर आता है आपका यूनिट नंबर जो फाइव है, वो तीन चीजें हैं उसके अंदर। बायोकेमिस्ट्री पूरी की पूरी, यानी कि मेटाबॉलिज्म तक की मजे की बात उन्होंने एक यूनिट में सब कुछ लिख दिया। इम्यूनोलॉजी एक जगह पर लिखा हुआ है, बेसिक्स ऑफ इम्यूनोलॉजी, पता नहीं उसका मतलब कितना लंबा चौड़ा हमें जाना है। और एनिमल फिजियोलॉजी तो है ही है। एनिमल फिजियोलॉजी में दो सेक्शंस, उसमें एंडोक्राइनोलॉजी और रिप्रोडक्टिव फिजियोलॉजी के बनाए हुए हैं, जरा इसको भी देख लेंगे। बेसिक आपका अमाइनो एसिड, अमाइनो एसिड के बाद प्रोटीन के बेसिक स्ट्रक्चर, कार्बोहाइड्रेट के बेसिक स्ट्रक्चर और उसके बाद लिपिड्स। ये आपके कार्बोहाइड्रेट के बाद हमने सीधे के सीधे लिपिड, क्योंकि इनके तीनों के नाम पते सब आपको पता होने चाहिए। उसके बाद सीधे मेटाबॉलिज्म पर आ गए हम, ग्लाइकोलिसिस, क्रेब्स साइकिल, ये आपका gluconeogenesis, glycogen degradation, glycogen metabolism एक अच्छा सा टॉपिक है। उसके बाद oxidative phosphorylation, electron transport system जो कि डिटेल में लिया गया है। मेटाबॉलिज्म के बाद सीधे के सीधे हम आ जाएं, एटीएस वगैरह हमारा हो चुका है। एटीएस के बाद लिपिड मेटाबॉलिज्म, ये आपका फिर फिजियोलॉजी के एक टॉपिक है, इसमें मसल्स और न्यूरॉन्स के बारे में पूरी की पूरी जानकारी है। आई थिंक सेकंड नंबर की यूनिट। तो जो एक बार न्यूरोट्रांसमीटर को मैंने आपको बोला था कि सेल बायोलॉजी में भी है, तो ये यहाँ पर भी है, तो हमने सारी चीज़ों को एक ही जगह पर डाल दिया। ये आपका न्यूरोट्रांसमिशन, then सॉरी ये मसल्स, मसल्स के बाद ये और आपका न्यूरॉन स्ट्रक्चर, न्यूरॉन स्ट्रक्चर के बाद आपका neurotransmission, neurotransmission, action potential, then synapse की पूरी की पूरी बात, सिनेप्स कैसे वर्क करता है, सिनेप्स के बेसिक न्यूरोट्रांसमीटर्स, मेमोरी क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर का क्लासिफिकेशन क्या है, एंड then अलग अलग तरह की ड्रग्स, सेंसरी ऑर्गन्स में आई और ईयर आपके कोर्स में है ये कुछ। उसके बाद नीचे आ गए हम लोग, ईयर की फंक्शनिंग, इक्विलिब्रियम कैसे वर्क करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका। नीचे तक अगर चले जाएं तो ये आपका रूमिनेंट्स को भी हमने इसमें बीच में इंक्लूड किया है ओवरऑल, क्योंकि एक रूमिनेशन जो है अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर। और इस जगह पर ब्रीदिंग कैपेसिटीज जो हैं, रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज। हाँ, इम्यूनोलॉजी को यहाँ पर लीजिए। बेसिक्स इम्यूनोलॉजी में हमने innate immune system, acquired immune system में डिफरेंस क्या है, किस तरह से वर्क करता है, इम्यून सेल्स, क्योंकि इम्यून सेल्स से ज़्यादा मेरे ख्याल से सर्कुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाता। और ये वाली सारी की सारी चीज़ें हम लोग एक बार ले लेते हैं। ये कार्डियक साइकिल आपके कोर्स की चीज़, इसके बाद double circulation of the heart, सभी तरह के जो पोटेंशियल है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ भी आपके कोर्स में है और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ को हमने यहाँ पर लिया है। उसके बाद आ जाएं जरा हेपेटिक एक्सक्रीटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी के बाद डिटेल में लिया है क्योंकि काफ़ी कुछ क्वेश्चन इसमें बनते हैं। उसके बाद एंडोक्राइन सिस्टम, एंडोक्राइनोलॉजी को दो पार्ट्स में लिया है, बेसिक सारे के सारे ग्लैंड्स जो कि एक रूटीन की बात है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि नीट से ज़्यादा तरीके की चीज़ें ली है हमने इसमें। नीट में तो आप सिर्फ एक टेबल याद करते हो, हमने इसमें हर चीज़ का इफेक्ट को, जैसे हार्ट पर इफेक्ट, नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट, स्केलेटल मसल्स, मसल्स पर इफेक्ट, उस सेंस में लिया है पूरा का पूरा, ठीक है। And this is how it is going to happen. ये पूरा का पूरा नीचे तक अगर हम जाएं, पीनियल बॉडी और ये कुछ सारी की सारी बातें। रिप्रोडक्टिव फिजियोलॉजी एक अगला टॉपिक है इसमें, female reproductive system, male reproductive system का डेवलपमेंट, उससे रिलेटेड सारे के सारे हॉर्मोन्स, ये पूरा का पूरा आपका यूनिट नंबर।